हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम शुरू करने जा रहे हैं पाठ 11 विलोम शब्द। क्या कहता है ये पाठ? विलोम शब्द क्या होते हैं, इनका हिंदी भाषा में क्या योगदान है? आइए पाठ पढ़कर जानते हैं। आओ चर्चा करें। रात, भूमि, प्रश्न, ऐसे ही अन्य शब्दों के विलोम शब्द क्या होंगे? मित्रों से चर्चा कीजिए। इन चित्रों को देखिए और उनके नीचे लिखे वाक्य को पढ़ते हैं। किरोड़ीमल अमीर है, भरतू गरीब है, शरबत ठंडा है, चाय गरम है। दिए गए वाक्यों में रंगीन शब्दों को देखिए। अमीर, गरीब और ठंडा गरम शब्द एक दूसरे के विपरीत यानी उल्टे शब्द हैं। ऐसे शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। विलोम शब्द की परिभाषा है, एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। कुछ अन्य विलोम शब्द: गुण, अवगुण, सरल, कठिन, मित्र, शत्रु, प्रसन्न, अप्रसन्न, आरंभ, अंत, ज्ञान, अज्ञान, आशा, निराशा, अंधेरा, उजाला, वीर, कायर, मीठा, कड़वा, अपना, पराया, छोटा, बड़ा, शांति, अशांति, स्वर्ग, नर्क, सुगंध, दुर्गंध, हिंसा, अहिंसा, स्वस्थ, अस्वस्थ, अच्छा, बुरा, नया, पुराना, जीवन, मृत्यु, अमीर, गरीब, दूर, पास, सुबह, शाम, सुख, दुख। इसे भी जानें। अ, वि, न, निर आदि लगाकर भी विलोम शब्द बनते हैं, जैसे ज्ञान, अज्ञान आदि। पाठ पढ़कर हमने सीखा, एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। कुछ शब्दों के आगे अन, अ, वी और निर लगाकर भी विलोम शब्द बनाए जाते हैं। धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में।